फ्रेंड्स, toshiba ने यहाँ पे लॉन्च कर दिया अपना नया स्मार्ट टीवी, जो कि आपको फुल एरे फीचर्स के साथ में देखने को मिल जाता है, जिसमें काफ़ी सारे बेस्ट फीचर आपको देखने को मिलते हैं और वो भी बजट प्राइस रेंज में। क्योंकि आप फुल एरे टीवी यदि आप परचेज करने जाते हैं मार्केट में तो वहाँ पे आपका जो इसका बजट है टीवी का काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बजट सेगमेंट में फुल एरे जैसा फीचर। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, क्या क्या फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं इस टीवी में, क्या क्या खास चीज़ें हैं इस टीवी में, क्या ये टीवी आपको परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें हम बताएंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हिमांशु आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Prime TV Tech में। और आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस हम जैसे अपलोड करें आप उन्हें सबसे पहले देख सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, toshiba ने अभी लॉन्च किया है जो सीरीज़, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है फुल एरे वाली जो सीरीज़ है, तो यहाँ पे यू सेवन नाइन आपको सीरीज़ देखने को मिल जाती है, जो कि दो साइज़ में आपको देखने को मिलता है, पचपन इंच और पैंसठ इंच, ये दो साइज़ में आपको देखने को मिल जाता है। और काफ़ी बजट सेगमेंट में ये टीवी जो है लॉन्च किया है यहाँ पे toshiba ने। फ्रेंड्स, यहाँ पे यदि इस टीवी के यदि डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की यदि बात करते हैं तो यहाँ पे इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी ज़्यादा बेटर डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है, बेजललेस डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है, अल्ट्रा स्लिम टीवी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है toshiba के साइड से। तो इसका जो यहाँ पे बात करते हैं यदि बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे इसमें जो मटेरियल यूज़ किया गया है प्लास्टिक और मेटल मटेरियल यूज़ किया गया है। आपको इसमें टीवी में प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिल जाती है, साथ में मेटल का स्टैंड देखने को मिल जाता है इस टीवी के अंदर। और फ्रेंड्स, हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, हिमांशु रघुवंशी, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपके जितने भी क्वेश्चंस होते हैं सभी का आंसर उस चैनल में आपको मिलने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, इस टीवी में आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं, 55 इंच और 65 इंच। तो यहाँ पे यदि बात करते हैं यदि डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है 4K resolution वाला यहाँ पे डिस्प्ले, साथ में फुल एरे का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, full array U L E D TV आप इसको बोल सकते हैं। साथ में यहाँ पे dolby vision एच डी आर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, साथ में सीवो फोर के एच डी आर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, एच डी आर अपस्केलर देखने को मिल जाता है इस टीवी में, साथ में एम ई एम सी का सपोर्ट देखने को मिलता है, साथ में अल्ट्रा कूल इनहेंसर इसमें टेक्नोलॉजी का यूज किया गया, जिस कारण से आपकी जो पिक्चर क्वालिटी काफी ज्यादा यहाँ पे एक्यूरेट देखने को मिल जाती है। साथ में एच डी आर टेन का डिकोडिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, साथ में H D R ten H L G का सपोर्ट साथ में देखने को मिल जाता है इसमें। साथ में आपको इसकी जो ब्राइटनेस लेवल है 700 निट्स तक की आपको यहाँ पे पीक ब्राइटनेस लेवल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स, साउंड आउटपुट की बात करें तो यहाँ पे 24 वाट का आपको पावरफुल साउंड आउटपुट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही जिस कारण से आपका जो साउंड की जो लिसनिंग एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव हो जाता है। फ्रेंड्स, इस टीवी में बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पे क्वाड कोर का प्रोसेसर यूज़ किया गया है। साथ में इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वीडा ऑपरेटिंग सिस्टम है। फ्रेंड्स, वीडा ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलता है हाईसेंस के ग्लोबल वर्जन टीवी में। तो यहाँ पे हाईसेंस के टीवी, हाईसेंस ब्रांड ने ही यहाँ पे इस टीवी का जो toshiba टीवी को बनाया है। तो यहाँ पे इस कारण से इसमें भी वीडा का 3.0 वर्जन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है जो ऑपरेटिंग सिस्टम है। साथ में यहाँ पे इस टीवी के स्पेशल जो इसका डिज़ाइन किया गया है, इसका फुली ऑप्टिमाइज किया गया है। साथ में बेस्ट स्मार्ट फीचर एक्सपीरियंस आपको इस टीवी में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपका जो टीवी है काफ़ी जल्दी ऑन ऑफ हो जाता है, क्योंकि जो वीडा ऑपरेटिंग सिस्टम है काफ़ी ज़्यादा लाइट होता है। तो यहाँ पे आपको इसमें कोई भी ज़्यादा डिले देखने को नहीं मिलता है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथली वर्क करता है आपका। फ्रेंड्स, इस टीवी की यूआई एकदम सिंपल देखने को मिल जाती है। साथ में आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। साथ में इस टीवी की जो स्पीड है नॉर्मल टीवी के कंपैरिजन में तीन गुना ज़्यादा स्पीड आपको इसमें देखने को मिल जाती है, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा कोई भी फाइल लोड नहीं होती है, इसलिए इसमें आपको ऐप स्टोर मिल जाता है। साथ में ही आपको इसमें जितने भी स्ट्रीमिंग ऐप हैं वो सभी देखने को मिल जाती है, जैसे कि नेटफ्लिक्स हो गया, प्राइम वीडियो हो गया, यूट्यूब, इरोज नाउ, हंगामा जैसे काफ़ी सारी ऐप आपको इसमें देखने को मिल जाती हैं। साथ में इस टीवी में आपको बिल्ट इन एलेक्सा देखने को मिल जाता है, जिससे आप वॉइस कमांड के थ्रू टीवी को ऑपरेट कर सकते हैं। हालांकि इसमें गूगल असिस्टेंट होता तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि गूगल असिस्टेंट का जो वॉइस कमांड है काफ़ी ज़्यादा वर्क करता है, आपका बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है। तो एक कमी ज़रूर आपको इस टीवी में देखने को मिल जाती है कि यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। और साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्रोमकास्ट का फीचर नहीं देखने को मिलता है। यहाँ केवल आपको स्क्रीन मिररिंग का फीचर देखने को मिलता है, जिसमें आप मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप, पीसी वगैरह की स्क्रीन जो है मिरर करके टीवी में देख सकते हैं। यहाँ पे ये दूसरा माइनस पॉइंट है इस टीवी में कि आपको यहाँ पे क्रोमकास्ट का फीचर देखने को नहीं मिलता है। यदि क्रोमकास्ट होता तो काफ़ी ज़्यादा बेटर होता। और फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बता देता हूँ कि इस टीवी में आपको डुअल बैंड वाईफाई देखने को मिल जाता है। साथ में इसमें जो रिमोट नाउ का एक ऐप यदि आप इंस्टॉल करते हैं तो आपके मोबाइल से टीवी को आप ईजिली ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ में इसमें यहाँ पर ब्लूटूथ का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे ब्लूटूथ का वर्जन कौन सा देखने को मिलता है ये अभी इसमें मेंशन नहीं किया गया, तो ये मुझे कंफर्म नहीं है। और साथ में यहाँ पे आपको फोर एच डी एम आई का पोर्ट देखने को मिल जाता है, इसमें से ए आर सी इंक्लूडेड है। साथ में दो यू एस बी पोर्ट देखने को मिल जाते हैं, R F connectivity, audio jack, internet port आपको देखने को मिल जाता है। साथ में ऑप्टिकल पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और बात करते हैं यदि इसके रिमोट की, तो आपको यहाँ पे बिल्ट इन एलेक्सा देखने को मिलता है वॉइस कंट्रोल के लिए, साथ में वॉइस ए आई रिमोट है आपका।
हॉट कीज़ की बात करें तो प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब जैसे हॉट कीज़ आपको देखने को मिल जाती हैं इसमें। साथ में टीवी के बॉक्स में क्या-क्या देखने को मिलता है, तो यहाँ पे टीवी में आपको टेबल का स्टैंड देखने को मिल जाता है, वॉल माउंट ब्रैकेट देखने को मिल जाता है, साथ में एक रिमोट और पावर केबल और बैटरीज देखने को मिल जाती हैं। टीवी में यहाँ पे तीन साल की वारंटी आपको देखने को मिलती है, तो ये एक प्लस पॉइंट आपको देखने को मिल जाता है कि यहाँ पे टीवी में आपको तीन साल की वारंटी देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स ओवरऑल यदि कंक्लूजन की बात करें कि ये टीवी आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो ये टीवी जो है फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन है इसका, जो ओएस वगैरह है पूरा सेम सिमिलर है आपका हाईसेंस टीवी का, पूरा सेम है एग्जैक्ट हाईसेंस का जो ए सेवेंटी फाइव एफ जो टीवी था तो सेम उसके डिज़ाइन लुक्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा सिमिलर आपको देखने को मिल जाती हैं, क्योंकि हाईसेंस टीवी इस टीवी को बना रही है और वीयू के टीवी को भी हाईसेंस बनाती है, तो तीनों टीवी यानी वीयू, हाईसेंस और toshiba तीनों के जो मॉडल हैं सेम, व्यू का जो अल्ट्रा मॉडल है वो तीनों के जो मॉडल हैं आपको सेम देखने को मिल जाएंगे। फीचर्स भी लगभग लगभग सेम है, बस इसमें आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये आपको वीडा का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। हाईसेंस और वीओ में आपको एंड्रॉयड का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है। यदि आप एंड्रॉयड प्रेफर, यदि आप एंड्रॉयड टीवी ही चलाना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हाईसेंस या फिर वीओ टीवी ही परचेस करें। यदि आपको एंड्रॉयड ओएस से कोई फ़र्क नहीं पड़ता यदि ज़्यादा, तो यहाँ पर आपका toshiba ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा, क्योंकि हाईसेंस और वीओ के जो मॉडल हैं ये आपको अवेलेबल नहीं होते हैं ज़्यादातर स्टॉक में, तो आपके लिए toshiba काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे हो सकता है। क्योंकि यहाँ पे यदि आप के टीवी में यदि आप नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो, यूट्यूब वगैरह ही चलाते हैं, इसके अलावा कोई एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल नहीं करना चाहते हैं, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ये टीवी में। फ्रेंड्स इस टीवी से रिलेटेड कोई भी आपके डाउट या फिर क्यूरीज हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप सभी के रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और साथ में यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आपके फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ में share जरूर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन और भी लोगों तक पहुंच सके। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हम जैसे ही अपलोड करें आप उन्हें सबसे पहले देख सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।